हेलो एवरीवन, मैं अंकुर बेले आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने channel Magnet Brains Hindi medium पर। Magnet Brains Hindi medium एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो हिंदी माध्यम की कक्षा सातवीं से लेकर कक्षा बारहवीं तक का संपूर्ण पाठ्यक्रम बिल्कुल निःशुल्क में उपलब्ध करा रहा है। मतलब यह कि आपको यहां पर किसी प्रकार का कोई पेमेंट नहीं करना है, कोई सब्सक्रिप्शन परचेज नहीं करना है। तो बात करेंगे इस वीडियो में क्या पढ़ने वाले हैं, तो इस वीडियो में हम NCERT Solutions देखेंगे अपने चैप्टर नंबर चार के, class 10th की जो राजनीति विज्ञान है उसके चैप्टर नंबर चार यानी कि जाति, धर्म और लैंगिक मसले, इसके हम NCERT Solutions देखने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला प्रश्न क्या है, जीवन के उन विभिन्न पहलुओं का जिक्र करें जिनमें भारत में स्त्रियों के साथ भेदभाव होता है या वे कमजोर स्थिति में होती हैं। तो आपको ऐसे विभिन्न पहलुओं पर भेदभाव करना है जिनमें स्त्रियों के साथ भेदभाव हो रहा है या फिर वो कमजोर स्थिति में है। तो भारत में स्त्रियों के साथ भेदभाव किया जाता है और निम्न तरीकों से वंचित किया जाता है। अपन देखते हैं कि करके उन्हें पर्याप्त शिक्षा नहीं दी जाती। महिलाओं में साक्षरता का दर जो केवल चौवन परसेंट है जबकि पुरुषों में छिहत्तर प्रतिशत है। स्कूल पास करने वाली लड़कियों में से सिर्फ कुछ लड़कियां ही उच्च शिक्षा प्राप्त कर पाती हैं क्योंकि माँ बाप अपने संसाधन लड़कों पर खर्च करना ज्यादा पसंद करते हैं, है ना। तो यहां पर आपको लैंगिक विभेद या लैंगिक भेद आपको देखने को मिलेगा स्त्री और पुरुष में। उनके द्वारा किया गया अधिकांश श्रम अवैतनिक होता है। अवैतनिक इसलिए कह रहे हैं क्योंकि घर में जब वो काम करती हैं उसका वेतन नहीं मिलता उनको, अवैतनिक होता है। जहां उन्हें उनके काम के लिए भुगतान नहीं किया जाता, उन्हें पुरुषों की तुलना में, देखो एक तो अवैतनिक हो गया, अधिकांश काम क्या हो गया, अवैतनिक हो गया। उन्हें उनके काम के लिए भुगतान किया जाता है, उन्हें पुरुषों की तुलना में कम वेतन दिया जाता है ना। आप ये कह सकते हैं कि भाई अवैतनिक का मतलब क्या हो गया, वेतन कुछ है नहीं, जो भी मिलना है मिल जाएगा, भुगतान कर दिया आपने, मान लो कि घर में रह रहे हैं तो आपने कुछ पेमेंट कर दिया, पेमेंट क्या, खाना खा लो, बना लो, ये सब चलता रहता है। तो अवैतनिक होते हैं, उसके लिए उन्हें वेतन भी नहीं देते और साथ ही साथ अगर जहां पर वेतन मिलता है वहां पर क्या होता है, पुरुषों की तुलना में कम होता है। काम के हर क्षेत्र में महिलाओं को पुरुषों की तुलना में कम मजदूरी मिलती है, चाहे दोनों का काम समान हो। आपने देखा होगा जब भी आप मजदूर लेने जाते होंगे तो दो प्रकार के मजदूर हैं, एक मेल है और एक फीमेल है। मेल को आप देते हैं तीन सौ रुपए पर डे और फीमेल को वहीं देते हैं आप दो सौ से ढाई सौ रुपए पर डे, मतलब कम दे रहे हैं। जबकि काम के घंटे इसके भी आठ, काम के घंटे इसके भी आठ, काम दोनों को सेम करना है, फिर भी रेट में अंतर क्यों? क्योंकि पुरुष और स्त्री के आधार पर आप विभेद करते हैं। बालक के लिए वरीयता के कारण देश के कई हिस्सों में कन्या भ्रूण हत्याएं, मतलब आप क्या कहेंगे इसको, पुरुष प्रधान समाज कहेंगे, है ना। क्या कहेंगे, पुरुष प्रधान समाज कहेंगे। साथ ही क्या कहा जाएगा, पुत्र चाह कही जाएगी कि समाज में लड़कों की चाह जो है वो ज्यादा है, इसी चक्कर में कन्या भ्रूण हत्याएं का भी प्रचलन हो जाता है। महिलाओं के उत्पीड़न, शोषण और घरेलू हिंसा की खबरें तो सामान्य है, आप सामान्य सी बातें जान सकते हैं कि ये बहुत सामान्य होती हैं।
अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर दो, विभिन्न तरह की सांप्रदायिक राजनीति का ब्यौरा दें और सबके साथ एक एक उदाहरण भी दें। सांप्रदायिक राजनीति के विभिन्न रूप निम्नलिखित हैं। रोजमर्रा की मान्यताओं में सांप्रदायिक श्रेष्ठता की अभिव्यक्ति क्या है इसमें, तो लिखेंगे इसमें इनमें धार्मिक पूर्वाग्रह, धार्मिक पूर्वाग्रह मतलब धर्म के आधार पर पुरानी जो बातें मान लेना, जाने बिना पहले से चली आ रही मान लेना, धार्मिक पूर्वाग्रह, धार्मिक समुदायों के बारे में बनी बनाई बनी बनाई धारणाएं और एक धर्म को दूसरे से श्रेष्ठ मानने की मान्यताएं शामिल हैं। मिलिटेंट धार्मिक समूह इसका एक अच्छा उदाहरण है। दूसरा क्या है, एक प्रमुख प्रभुत्व का, एक प्रमुख प्रभुत्व या एक अलग राज्य बनाने की इच्छा। सांप्रदायिक सोच अपने धार्मिक समुदाय का राजनीतिक प्रभुत्व स्थापित करने की फिराक में रहती है। जम्मू कश्मीर और मध्य भारत में अलगाववादी नेता राजनीतिक दल इसका एक उदाहरण है, है ना। तो इसका एक उदाहरण आप वो अलगाववादी नेताओं को देख सकते हैं। अगला क्या है, मतदाताओं को अपील करने के लिए राजनीति में धार्मिक प्रतीकों और नेताओं का उपयोग। इसमें धर्म के पवित्र प्रतीकों, धर्म गुरुओं, भावनात्मक अपील और अपने ही लोगों के मन में डर बैठाने के तरीकों का उपयोग किया जाता है। तो मतदाताओं से क्या धार्मिक प्रतीकों और नेताओं का उपयोग करते हैं, कोई स्वास्तिक लगा जाता है, कहीं कोई चिन्ह से लगा के कपड़े पहनना, लाल पीले हरे, इन सब माध्यमों से क्या करते हैं, वोट डलवाते हैं। इन सब इन सब के अलावा सांप्रदायिक राजनीति 2002 में गुजरात में हुए दंगों की तरह सांप्रदायिक हिंसा और दंगों का रूप ले सकती है। मतलब अगर आप सांप्रदायिक राजनीति करते हैं तो उस दंगों का रूप बिल्कुल लिया जा सकता है। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर तीन, बताइए कि भारत में किस तरह अभी भी जातिगत असमानताएं जारी हैं। भारत में जातिगत असमानताएं एक एक पॉइंट करके अपन देखते चलेंगे क्या क्या है। क्लियर? क्या करेंगे, जाति के आधार पर विभाजन सिर्फ भारत में ही देखने को मिलता है ना। जाति के आधार पर विभाजन जो है वो भारत में आपको देखने को मिलता है। आज भी एक जाति समूह के लोग अन्य जाति समूह में ना तो अपने बच्चों की शादी करते हैं और ना उनके साथ बैठकर भोजन करते हैं। इसको इंटरकास्ट मैरिज कहते हैं। अन्य जाति में शादी करना बहुत आसान नहीं है, आप चाहे बड़ी जाति के चाहे छोटी जाति के, बहुत आसानी से समाज आपको एक्सेप्ट नहीं कर पाता। वर्ण व्यवस्था आज भी देखने को मिलती है, लेकिन वर्ण व्यवस्था कैसी हो गई है, अब जन्म आधारित हो गई है। कैसी है? जन्म आधारित आपको देखने को मिलती है। अंतज लोगों के साथ आज भी छुआछूत का व्यवहार, अंतज मतलब जो अंतिम लोग हैं, जो दबे कुचले शोषित हैं, जिनको दलित भी कहते हैं, उनके साथ आज भी छुआछूत का व्यवहार किया जाता है। जिन जातियों को पहले शिक्षा से वंचित रखा जाता था वो आज भी पिछड़े हुए हैं, मतलब शिक्षा के मामले में वो आज भी पीछे हैं। चुनाव क्षेत्र में भी पार्टियां मतदाताओं की जातियों का हिसाब ध्यान में रखती हैं और उसी के हिसाब से अपना कैंडिडेट घोषित करती हैं।
अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर चार, दो कारण बताएँ कि क्यों सिर्फ जाति के आधार पर भारत में चुनाव नतीजे तय नहीं हो सकते। जाति के आधार पर भारत में चुनाव नतीजे तय नहीं हो सकते क्योंकि कोई भी पार्टी एक जाति या समुदाय के सभी लोगों का वोट हासिल नहीं कर सकती। देश के किसी भी एक संसदीय चुनाव क्षेत्र में किसी एक जाति के लोगों का बहुमत नहीं है, मतलब ऐसा नहीं है कि एक ही जाति के 50% ज्यादा लोग आपको देखने को मिलेंगे, तो ऐसा बहुमत आप नहीं देख पाएंगे। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर पांच, भारत की विधायिकाओं में महिलाओं के प्रतिनिधित्व की स्थिति क्या है? जब विधायिकाओं में महिलाओं के प्रतिनिधित्व की बात आती है तो भारत का नंबर दुनिया में सबसे निचले देशों में से एक है। महिलाओं का प्रतिनिधित्व हमेशा लोकसभा में 10 परसेंट से कम और राज्य की विधानसभा में 5 परसेंट से कम रहा है। मतलब अगर हम राजनीति में महिलाओं की हिस्सेदारी देखें, प्रतिनिधित्व की बात करें तो बहुत कम है पुरुषों की तुलना में। स्थानीय सरकारी निकायों में एक तिहाई सीटें महिलाओं के लिए आरक्षित हैं। ग्रामीण और शहरी महिला निकायों में 10 लाख से अधिक निर्वाचित महिला प्रतिनिधि है। यहां पर भी स्थिति खराब थी, लेकिन क्या कर दिया गया, महिला आरक्षण कर दिया गया। इस कारण से एक तिहाई वहां पर लोग आने लगे हैं चुनकर। महिला संगठनों और कार्यकर्ताओं की मांग है कि लोकसभा, राज्य राज्य की विधानसभाओं में भी एक तिहाई सीटें महिलाओं के लिए आरक्षित करनी चाहिए। इससे क्या होगा, इससे फिर उनका प्रतिनिधित्व भी बढ़ पाएगा, वो समाज में आगे आ पाएंगी, राजनीति में आगे आ पाएंगी। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर छह, किन्हीं दो प्रावधानों का जिक्र करें जो भारत को धर्मनिरपेक्ष देश बनाते हैं। भारत को धर्मनिरपेक्ष राज्य बनाने वाले दो संवैधानिक प्रावधान हैं। संविधान सभी व्यक्तियों और समुदायों को किसी भी धर्म को मानने, अभ्यास करने और प्रचार करने की स्वतंत्रता प्रदान करते हैं। संविधान धर्म के आधार पर भेदभाव का, संविधान धर्म के आधार पर भेदभाव पर रोक लगाता है ना। धर्म के आधार पर क्या करते हैं, भेदभाव पर ये रोक लगाते हैं। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर सात, जब हम लैंगिक विभाजन की बात करते हैं तो हमारा अभिप्राय क्या होता है? लैंगिक विभाजन मतलब स्त्री पुरुष के आधार पर, लिंग के आधार पर आप विभाजन करते हैं। स्त्री और पुरुष के बीच में क्या जैविक अंतर की बात होती है। समाज द्वारा स्त्री और पुरुष को दी गई असमान भूमिकाएं, पुरुष को घर के बाहर की जिम्मेदारी, स्त्री को घर के अंदर की जिम्मेदारी दी जाती है। और घर के अंदर की जिम्मेदारी में उसको बाहर निकलने का अधिकार नहीं दिया गया, उसे चार दीवारी में कैद माना जाता है कि आपको इसी के अंदर रहना है। मर्यादा, उसको नाम क्या दे दिया गया कि मर्यादा में रहना है। पुरुष घर के बाहर के काम करेगा। घर के काम अगर रोटी पुरुष ने बना ली तो आप समझ लीजिए कि कहेंगे अरे यार वो कैसा आदमी है। ये क्या हो गई, ऐसे विभाजन हो जाना समाज के द्वारा। बालक और बालिकाओं की संख्याओं का अनुपात, इसको आप लिंगानुपात के रूप में भी देखते हैं। कैसे लिंगानुपात के रूप में भी देखते हैं? जैसे आप देखते हैं, आप पाते होंगे कि स्त्रियों की संख्या पुरुषों की तुलना में कम है, तो वैसे ही बालक बालिकाओं की संख्या का अनुपात। लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं में महिलाओं को मतदान का अधिकार ना मिलना है, लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं में महिलाओं को मतदान का अधिकार ना दिया जाना।
तो इसमें से क्या है, अब क्या आप बताएंगे, लैंगिक विभाजन की बात करते हैं तो हमारा अभिप्राय क्या होता है, समाज द्वारा स्त्री पुरुष को दी गई असमान भूमिकाएं। क्योंकि समाज ने बाकी तो सब ठीक है, जैविक अंतर भगवान ने बना दिया, संख्या भी ठीक है कि फिक्स क्या है, जो समाज के द्वारा स्त्री पुरुष के बीच में असमान असमान भूमिकाएं दी गई हैं उससे हमारा लैंगिक विभाजन से हमारा मतलब होता है। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर आठ, भारत में यहां औरतों के लिए आरक्षण की व्यवस्था है। इन चार में से आपको एक करेक्ट बताना है, क्या लोकसभा, विधानसभा, मंत्रिमंडल, पंचायती राज की संस्थाएं, कहां पर आरक्षण की व्यवस्था है? तो पंचायती राज संस्थाओं में महिलाओं के लिए आरक्षण की व्यवस्था की गई है। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर नौ, सांप्रदायिक राजनीति के अर्थ संबंधी निम्नलिखित कथनों पर गौर करें। सांप्रदायिक राजनीति इस धारणा पर आधारित है कि एक धर्म दूसरों से श्रेष्ठ है, दूसरा विभिन्न धर्मों के लोग समान ना, नागरिक के रूप में खुशी खुशी साथ रहते हैं, एक धर्म के अनुयायी एक समुदाय मानते हैं, एक धार्मिक समूह का प्रभुत्व बाकी सभी धर्मों पर कायम करने में शासन की शक्ति का प्रयोग नहीं किया जाता है। तो आपको ये बताने हैं कि इनमें से कौन सा कथन के बारे में आपको गौर करना है कि सांप्रदायिक राजनीति की धारणा पर आधारित है। तो सही जवाब क्या है इनमें से बताना है। तो इसके चार ऑप्शन आ गए, कौन कौन से? तो सही जवाब क्या है, आ और सा, है ना। क्या है, आ और सा, मतलब एक धर्म दूसरों श्रेष्ठ है, एक धर्म के अनुयायी एक समुदाय बनाते हैं। आ और सा क्या हो जाता है, सही है, है ना। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर दस, भारतीय संविधान के बारे में इनमें से कौन सा कथन गलत है? चार बताए गए हैं आपको। यह धर्म के आधार पर भेदभाव की मनाही करता है, यह एक धर्म को राजकीय धर्म बताता है, सभी लोगों को कोई भी धर्म मानने की आजादी देता है, किसी धार्मिक समुदाय में सभी नागरिकों की बराबरी का अधिकार देता है। तो इन चार में से आपको बताना है कि कौन सा करेक्ट हो जाएगा इसमें। तो इसका जो सही जवाब वो क्या है, ऑप्शन नंबर बी, एक धर्म को राजकीय धर्म बताता है। तो भारतीय संविधान के बारे में कथन क्या है, गलत है। अगला प्रश्न ग्यारह, इसमें खाली स्थान लिखना है, पर आधारित सामाजिक विभाजन सिर्फ भारत में है। किस पर आधारित बताना है? तो यह आएगा जाति पर आधारित सामाजिक विभाजन कहां है, सिर्फ भारत में देखने को मिलता है। अगला प्रश्न नंबर बारह, सूची एक और दो का मेल कराना है आपको, नीचे दिए गए कोड के आधार पर आप जवाब देंगे। पहले हम यहां मेल करा देंगे, कोड बाद में अपन देख लेंगे। अधिकारों और अवसरों के मामले में स्त्री और पुरुष की बराबरी मानने वाला व्यक्ति क्या है? सांप्रदायिक है, नारीवादी है, धर्मनिरपेक्ष है, जातिवादी। धर्म को समुदाय का मुख्य आधार मानने वाला व्यक्ति क्या होगा? जाति को समुदाय का मुख्य आधार मानने वाला क्या होगा? व्यक्तियों के बीच धार्मिक आस्था के आधार पर भेदभाव ना करने वाला क्या होगा? भेदभाव ना करने वाले को आप क्या कहेंगे? धर्मनिरपेक्ष। तो हमको मिल गया चौथे का तीसरा।
धर्म को समुदाय का मुख्य आधार मानने वाला व्यक्ति क्या हो सकता है? उसको आप कह सकते हैं सांप्रदायिक। और जाति को मुख्य आधार मानने वाले व्यक्ति को आप कह सकते हैं क्या? जातिवादी। अधिकारों और अवसरों के मामले में स्त्री और पुरुष की बराबरी करने वाले को आप क्या कह सकते हैं? नारीवादी। मतलब पहले का दूसरा, दूसरे का पहला, चौथे का तीसरा और तीसरे का चौथा। पहले का दूसरा, दूसरे का पहला, तीसरे का चौथा और चौथे का तीसरा। ये सही जवाब है। तो ये NCERT Solutions हमने यहाँ पर कंप्लीट किए, जो हमारे चैप्टर के लास्ट में प्रश्न दिए गए थे उनके उत्तर हमने यहाँ पर देखे। Magnet Brains अपनी हाई क्वालिटी एजुकेशन साथ ही साथ निःशुल्क शिक्षा के लिए भी जाना जाता है। मतलब आपको यहाँ पर किसी प्रकार का कोई पेमेंट नहीं करना है क्वालिटी कंटेंट के लिए। हम बहुत सारे कोर्स ऑफर करते हैं, आप ये कोर्स देख पा रहे हैं, हम ये बहुत सारे कोर्स आपको ऑफर करते हैं बिल्कुल निःशुल्क में। ये वीडियो आप कहाँ देख सकते हैं? Magnet Brains हिंदी पर आप देख सकते हैं, जो यूट्यूब चैनल है वहां पर। हमारी वेबसाइट और हमारा जो एप्लीकेशन है वहां पर आपको ये सभी वीडियोस आपको बिल्कुल निःशुल्क में मिलेंगे। आप हमसे अलग-अलग सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर भी कनेक्ट कर सकते हैं, यूट्यूब, फेसबुक, इंस्टा, ट्विटर और टेलीग्राम के माध्यम से। आप वहां पर Magnet Brains सर्च करेंगे तो हमें पाएंगे, तो वहां पर भी आप हमारे साथ कनेक्ट हो जाएंगे। वहां पर भी हम आपको इन्फॉर्मेशन देते रहते हैं, कुछ नया होने वाला है, कोई वीडियो आने वाला है, तो वहां पर भी आपको जानकारी मिलती है। ये वीडियो आप देख रहे हैं Magnet Brains के Hindi channel Magnet Brains Hindi medium पर, तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ खूब शेयर कीजिए। कमेंट सेक्शन में बताइए कि वीडियो कैसा लगा, कोई डाउट है तो उसको भी आप कमेंट में पूछ सकते हैं। धन्यवाद।